हालो एं नमस्कार वल्कम टू आर शोव रिलीजिस एंड स्प्रिच्वल थरपी स्वागत है आपका हमारे स्कारिक्रम में और हमारे साथ है पंडित कौरी शंकर जी आज हम चड़जा करेंगे जिन लोग के इश्रेवता हनुमान जी हैं उन्हें क्या करना चाहिए नमस्कार पंडिजी स्वागत है आपका हमारे स्व में पंडिजी में जानना चाहूंगे कि जिन लोग के इश्रेवता हनुमान जी हैं उन लोग को क्या करना चाहिए हनुमान जी को खुश रखने के लिए जी करिश्मा जी हम आपको बताना चाहेंगे कि अपने इश्ट देवता हनुमान जी महराज को आप कैसे प्रसंद करते हैं सभी देवी देवताओं को अनेक प्रकार के मंत्र है प्रसंद करने के लिए परंटु सभी देवताओं की विशेस गायत्रीया हैं यह हम इन गायत्रियों का प्रयोग करते हैं तो हमये अपने इश्ट से सीग्र राद सीग्र शुब फल की प्राप्ति होती है तो ऐसे में हम आपको बताएंगे कि हन्मान जी को आप कैसे प्रसंद करते हैं तो हम आपको बताएं हन्मान गायत्री हमारे दर्सक्ध्यान से सुनेंगे ओम अंजनी सुताय विदमहे पवन पुत्राय धीमही तन्नो हनुमत प्रचोदयाद यदि हम इस गायत्री का जब मंगलवार के दिन हनमान जी के सामने करते हैं तो हमारे जीवन में हनमान जी की विशेश अनकंपा और महती करपा होती है कम से कम आप 11 मंगलवार इस गायत्री का जब करें तो अवश ही महाराद अनमान जी की करपा होगी धन्यवाद पंडी जी रिलिजिस अन स्प्रिच्वल थरपी में आपने जाना कि किस तरह हमानुमान जी को खुश रख सकते हैं